Hi everyone, welcome back to S N K's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही स्वादिष्ट डिश सोयाबीन कोरमा। तो इसे कैसे बनाते हैं सारा प्रोसेस हम इस वीडियो में देखेंगे, तो आप वीडियो पे एंड तक बने रहें। यहाँ पे मैंने लिया है गर्म पानी, उसमें डाल दिया मैंने एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक, एक चम्मच रेड चिली पाउडर। इसे प्रॉपर मिक्स कर लेंगे ऐसे, और इसमें डाल देंगे एक कप सोयाबीन चंक्स। इसको 10 मिनट के लिए सोक करके ऐसे रख देंगे ताकि जो मसाले हैं वो सोयाबीन में अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाएं। तो ये देखिए, इस तरीके से ढक के रख देना है आपको। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक पैन, उसमें डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। सोयाबीन को सोक किए हुए 10 मिनट हो चुके हैं, तो उसका पानी निकाल करके मैं इसे रोस्ट करूँगी। तो गैस का फ्लेम जो है वो मीडियम करके आपको इसे 5 मिनट तक ऐसे रोस्ट करना है। सोयाबीन अगर आपको नहीं पसंद है तो इस तरीके से बनाइए, आप सोयाबीन के फ़ैन हो जाएंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से आपको रोस्ट कर लेना है। इसे हम साइड में रख देंगे और फिर यहाँ पे हम बना लेंगे मसाला। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ 2 बड़े चम्मच दही, फ्रेश दही लिया है मैंने। इसको इस तरीके से आपको फेंट लेना है। अब इसमें हम डाल रहे हैं 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच रेड चिली पाउडर, 2 बड़े चम्मच धनिया पाउडर और 1 चम्मच डालेंगे इसमें गरम मसाला। अब इसे अच्छी तरीके से ऐसे फेंट लेंगे ताकि दही में जो है मसाले अच्छी तरीके से भिन जाएं। तो इसे हम फेंट करके साइड में रख देंगे। फिर यहाँ कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल और यहाँ पे मैंने 3 मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, उसको इस तरीके से काट लिया है और इसका हम बनाएंगे बरिस्ता। बहुत ही टेस्टी डिश बनने वाला है, तो आप लोग ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। तो बरिस्ता बनाने में 10 से 15 मिनट लगेंगे आपको। तो ऐसे इस तरीके से आपको ऐसे पका लेना है। तो ये देखिए, ये ऑलमोस्ट पक चुका है, बरिस्ता बन करके आपका तैयार हो गया है। तो इसे हम अभी एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे ठंडा होने के लिए। और फिर इसी तेल में हम खड़े मसाले रोस्ट करेंगे। तो खड़े मसालों में मैंने लिया है लौंग, तेज पत्ता, बड़ी इलायची, ब्लैक पेपर और दालचीनी स्टिक। इन सारे खड़े मसाले को हम ऐसे तेल में रोस्ट करेंगे।
और इसमें डाल देंगे एक चम्मच हींग और गार्लिक पेस्ट। इसको अच्छी तरीके से भुनेंगे। तो ये देखिए मसाले और गार्लिक जो है अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। अब इसमें हमने जो दही में मसाले फेंटे थे वो डाल देंगे। और ध्यान रहे, जब आप ये डालेंगे तो आपको ऐसे कंटिन्यूसली इसे चलाते रहना है। ऐसा नहीं करेंगे तो दही जो है वो फटने का डर रहेगा। तो आपको ये डाल करके दो मिनट तक ऐसे इसको फेंटना है। ये देखिए इस तरीके से, जब तक कि ऑयल जो है वो दही में अच्छी तरीके से मिल ना जाए तब तक आपको इसे फेंटते रहना है, वरना बीच में अगर आप छोड़ देंगे तो दही जो है वो फट जाएगा। दो मिनट तक आपको इसको ऐसे चलाते रहना है। तो अभी देखिए बरिस्ता जो है वो ठंडा हो चुका है, तो हम इसे अब पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने डाल रही हूँ थोड़ा सा काजू, एक चम्मच खसखस और बहुत ही थोड़ा सा इसमें डालेंगे पानी। तो ये देखिए बरिस्ते का पेस्ट बन करके तैयार है। तो यहाँ पे देखिए जो हमने मसाले डाले थे दही वाले वो भी अच्छी तरीके से पक चुका है। अब इसमें हम बरिस्ते का जो पेस्ट बनाए थे वो डाल देंगे। तो ध्यान रहे ये पेस्ट डालने के बाद भी आपको अच्छी तरीके से चलाना है, क्योंकि इस पेस्ट में जो है काजू, तो फिर अगर आप चलाएंगे नहीं तो नीचे जो बेस है कढ़ाई का उसमें काजू जो है वो जलने लगेगा। तो ये पेस्ट डालने के बाद भी आपको अच्छी तरीके से इसे भुनना है। तो यहाँ पे मैं जो है वो धुल करके मसाला जो था वो पानी डाला है। पानी डालने की ज़रूरत नहीं है आपको, लेकिन उसमें पेस्ट लगा हुआ था तो मैंने उसे थोड़ा सा पानी से धुल करके डाल दिया है। गैस का फ्लेम स्लो रखना है आपको और इसे 10 से 15 मिनट तक भुनना है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से, तो एक बार आप लोग ज़रूर बनाएं इसे। तो इसे मैं दो मिनट के लिए ढक के रख दूँगी। तो देखिए दो मिनट बाद मैंने इसे ओपन किया है तो इसमें अच्छी तरीके से बॉईल आ चुका है एक। तो ये देखिए कंसिस्टेंसी भी काफ़ी अच्छी हो गई है। अभी इस स्टेज पे मैं डालूँगी इसमें दो बाउल बॉइल्ड वाटर। ध्यान रहे आपको इसमें जो भी वाटर डालेंगे आप बॉईल करके डालें। और सब्जी को कितना थिक करना है उसके हिसाब से पानी डालना है। यहाँ पे मैंने डाला है एक चम्मच नमक। नमक स्वादानुसार डालना है आपको। तो ये देखिए गैस का फ्लेम जो है मीडियम कर दिया है मैंने। इसमें देखिए बॉईल एक आ चुका है। अब हमने जो रोस्ट किया था सोयाबीन वो डाल देंगे।
है ना सिंपल इसे बनाना। तो बस अब इसको चला देंगे और फ्लेम जो है मीडियम करेंगे। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो चम्मच केवड़ा वाटर। केवड़ा वाटर डालने से जो है सब्जी में एक अच्छी सी खुशबू आती है और ये किसी भी सुपरमार्केट में अवेलेबल रहता है, आप ले सकते हैं। तो इसे मैं पाँच मिनट के लिए ढक दूँगी और पाँच मिनट बाद मैंने इसे ओपन किया है। तो ये देखिए आपका सोयाबीन बन करके तैयार है। कंसिस्टेंसी भी इसकी अच्छी है। अब इसे हम सर्व करेंगे। तो ये देखिए टेस्टी सोयाबीन कोरमा बन करके तैयार है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई। पसंद आई हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching.